सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी बच्चे तथा आपके परिवार के सभी लोग घर पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज हम हिंदी आधार पाठ पुस्तक का पाठ नौ पढ़ेंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ नौ, बड़ी ई की मात्रा। आज हम पढ़ेंगे बड़ी ई की मात्रा वाले शब्दों को। पढ़ेंगे और देखेंगे, समझेंगे कि शब्दों में बड़ी ई की मात्रा लगाने से क्या क्या शब्द बनते हैं और शब्द बड़ी की मात्रा कैसे शब्दों में लगाई जाती है। आज हम बड़ी की मात्रा वाले शब्दों को ध्यान से पढ़ेंगे। कल हम लोगों ने पढ़ा था बच्चों पाठ आठ में छोटी की मात्रा। सब बच्चों ने उसको दोबारा दोहराया होगा जो कल मैंने पढ़ाया था। आज हम पढ़ेंगे छोटी के बाद बड़ी की मात्रा वाले शब्द। ये देखिए बच्चों, ये क्या है? बड़ी ई। छोटी ई के बाद क्या आता है? बड़ी ई आता है। ये है बड़ी ई और ये देखिए, ये है बड़ी ई की मात्रा। कल हमने छोटी ई पढ़ा था, छोटी ई की मात्रा इधर से लगती है और बड़ी की मात्रा ऐसे लगती है। तो आज हम बड़ी की मात्रा वाले शब्दों को देखेंगे। ये क्या है सबसे पहला चित्र बच्चों? कील। ये क्या है? कील। सभी बच्चे जानते हैं, देखें कील कैसी होती है। ये देखिए क्या लिखा है, कील। का का में बड़ी की मात्रा, क्योंकि आज हम कौन सी मात्रा पढ़ रहे हैं? बड़ी की मात्रा। और ये क्या है? ला। का का में बड़ी की मात्रा और ला, कील। दूसरा चित्र काय का है? घड़ी। घड़ी भी सबने देखी है, सबके घर में होती ना घड़ी, पहचानते हो आप लोग घड़ी क्या होती है? ये देखो यहाँ पे क्या लिखा है, घ ड़ा, ड़ा में बड़ी की मात्रा, घड़ी। फिर क्या है बच्चों? तीर। ता, ता में बड़ी की मात्रा और र, क्या हो गया? तीर। फिर क्या है? मछली। म, छ, ला और ला में बड़ी की मात्रा, तो हो गया म छ ली, मछली। अब हम और देखेंगे छोटा आ, धन बड़ा की मात्रा, धन दा, धन मा, धन बड़ी की मात्रा। किसमें लगी मात्रा? म में। तो क्या शब्द बना है इन वर्णों को मिलाने से? आ आ में बड़ा की मात्रा, द, मा मा में बड़ी, आदमी आदमी। ये देखो, ये आदमी बना है ना, ये आदमी का चित्र है और ये क्या लिखा है? आदमी। अब हम देखेंगे बच्चों, ये काय का चित्र बना है? एक क्या है ये गोल थाली है, है ना। अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, था धन आ की मात्रा, धन ला, धन बड़ी ई, ये सबको मिलाने से बना था ली। ला में देखिए क्या लगी है, कौन सी मात्रा लगी है? बड़ी की मात्रा, है ना। तो ये क्या हो गया? थाली। अब हम देखेंगे ये क्या चित्र है, ये है छतरी, जिसे हम छाता कहते हैं। तो ये देखिए क्या लिखा, छा धन ता धन रा धन बड़ी की मात्रा। तो ये क्या हो गया? छ त री, रा में लगी है ना बड़ी की मात्रा, तो ये हो गया री, छत री। फिर देखिए ये क्या चित्र बना है, बकरी। बा धन का धन रा धन बड़ी की मात्रा, इन सबको मिलाने से बना बकरी। ब क रा, रा में बड़ी, बकरी। अब हम देखेंगे और बड़ी की मात्रा वाले कुछ शब्दों को पढ़ेंगे। प ट रा, रा में बड़ी, पट री। आ म, मा में बड़ी ई र, अ मीर। प फिर पा, पा में बड़ी ई, त ता में आ, क्या हुआ? प पी ता, पपीता। गा, गा में बड़ी की मात्रा गी द ड़, गीदड़। खा, खा में बड़ी की मात्रा और र, खीर। का, का में आ की मात्रा, ला, ला में बड़ी ई, का ली, काली। मा, मा में आ की मात्रा, ला, ला में बड़ी ई, माली। का, का में बड़ी की मात्रा की, च ड़, कीचड़। चा, चा में बड़ी की मात्रा और ला, चील।
बच्चों, अब ये बताओ, ये काय का चित्र बना है? ये है इमली। इमली कैसी होती है? खट्टी खट्टी होती है ना? हम्म चलो, अब हम इसे भी पढ़ेंगे। ई, कौन सी ई है? छोटी ई। ई, म, ला। अब देखो ये ला में क्या लगा है? कौन सी मात्रा लगी है फिर? आज हमने क्या पढ़ा है? बड़ी की मात्रा पढ़ रहे हैं ना? तो ला में बड़ी की मात्रा। क्या हुआ? इम, ली। ख, ट, टा के नीचे र और फिर ट, टा में बड़ी ई। खट, टी, खट्टी। इमली कैसी होती है? खट्टी होती है ना? तो क्या लिखा? इमली खट्टी। फिर ये क्या चित्र बना है? एक बच्चा जो है, एक बालक, वो क्या कर रहा है? कुछ खा रहा है। क्या खा रहा है? खीर खा रहा है। खीर कैसी होती है? मीठी होती है। तो देखो यहाँ क्या लिखा है? माँ माँ में बड़ी की मात्रा, मी, ठा ठा में बड़ी की मात्रा, ठी, मीठी, खा खा में बड़ी ई, र, खीर, मीठी खीर। फिर ये क्या चित्र है? एक लड़की है, वो क्या कर रही है? आ रही है। दीदी, जिसे दीदी बोलेंगे। यहाँ पे दीदी लिखा है ना तो ये क्या है? दीदी है। तो दा दा में बड़ी की मात्रा दी, फिर दा दा में बड़ी की मात्रा दी तो क्या हुआ? दीदी। आ, ता ता में बड़ी ई, ती, आ, ती। कौन आती? दीदी आती। फिर ये क्या चित्र बना है बच्चों? चील का। चील कैसी होती है? देखा आप लोगों ने? काली काली होती है ना चील? ये देखो यहाँ पे काली काली क्या दिख रही है ये? चील। यहाँ क्या लिखा है? काली चील। का का में आ की मात्रा, ला और ला में फिर बड़ी ई। तो क्या हुआ? का, ली। काली चा चा में बड़ी की मात्रा ची, ला, चील। काली चील। अब हम पढ़ेंगे बच्चों बड़ी ई की मात्रा लगाकर शब्द बनाइए। अब हम आपको अभी हमने पढ़ के बताया, अब मैं आपको बड़ी ई की मात्रा लगा के भी लिख के बताऊंगी।
अब देखो ये क्या लिखा है? ग, फिर ये देखो यहाँ पे एक डैश है और फिर क्या है? त। बीच में जगह है ना, यहाँ पे क्या लगेगी? बड़ी की मात्रा। ये देखिए, ये हमने लगाया बड़ी ई की मात्रा ता में। तो ये क्या हो गया? गीत। ये देखिए यहाँ पे आप लोगों के लिए पहले से लिखा हुआ है, आप लोग को समझने के लिए गा गा में बड़ी की मात्रा और त, इन दोनों को मिलाने से बना गीत। अब देखो हा हा में आ की मात्रा हा और फिर था। था के बाद यहाँ पे देखो डैश दिया है। तो अब हमें कहाँ पे लगानी बड़ी की मात्रा? था पे लगानी है। तो हम था पे बड़ी की मात्रा को लगा देंगे। तो ये क्या शब्द बना? हा थी। अब हम इसे लिखेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे हा, फिर हम लिखेंगे था और फिर हम था में बड़ी की मात्रा को लगाएँगे। तो ये क्या बना? हाथी। फिर क्या है? भा भा में आ की मात्रा भ, र, भार। फिर डैश है तो हम यहाँ पे फिर लगाएँगे बड़ी की मात्रा। तो ये बना भारी भारी। हम इसे लिखेंगे भा भा में आ की मात्रा है तो आ की मात्रा, फिर रा लिख देंगे और फिर उसके बाद हम बड़ी की मात्रा को लगाएँगे। तो ये बना भारी। फिर क्या है? द, प, क। अब बड़ी की मात्रा कहाँ लगेगी? समझ में आ गया ना बच्चों आप लोग को? यहाँ लगेगी दा में। तो ये बना दा दा में बड़ी की मात्रा दी, प, क, दीपक। हम इसे लिखेंगे दा दा में बड़ी की मात्रा दी, प और फिर क, दीपक। अब हम देखेंगे बच्चों सा, डैश, ट और फिर डैश। तो कितनी जगह डैश है यहाँ पे? दो जगह। तो हम दोनों जगह पे लगा देंगे बड़ी की मात्रा। तो ये क्या बन गया? सा सा में बड़ी की मात्रा सी और टा टा में बड़ी की मात्रा टी। तो क्या हो गया? सी, टी। हम इसे लिखेंगे सा सा में बड़ी की मात्रा सी और ट, टा में बड़ी की मात्रा टी, सी, टी। फिर देखो क्या है? सा सा में आ की मात्रा सा, थ, सात। अब हम यहाँ पे बड़ी की मात्रा लगाएँगे तो ये हो गया सा, थी। हम लिखेंगे सा सा में आ की मात्रा, फिर थ और था में बड़ी ई, साथी। फिर क्या है बच्चों? सा सा में आ की मात्रा, सा, ड़, साड़। फिर हमें यहाँ पे क्या है? डैश लगा है। फिर हम यहाँ पे बड़ी की मात्रा लगाएँगे तो क्या शब्द बना? साड़ी।
अब हम लिखेंगे सा सा में आ की मात्रा, ड़, नीचे बिंदी, फिर बड़ी की मात्रा, साड़ी। फिर आखिरी शब्द हमारा क्या है? प, ग, ड़, और में बड़ी की मात्रा लगाया तो बना पग ड़ी। इसे भी हम लिखेंगे प, ग, ड़, ड़ में बड़ी ई, पगड़ी। अब हम पढ़ेंगे बड़ी ई की मात्रा पहचान कर उसके नीचे रेखा लगाइए। हमने कल भी आपको बताया था ना, छोटी की मात्रा वाले जो है जहाँ पे लगी शब्दों में उसके नीचे रेखा लगाना। तो आज हम कौन सी मात्रा पे लगाएँगे? बड़ी की मात्रा वाले शब्द में जहाँ पे बड़ी की मात्रा लगी है उसके नीचे हम रेखा लगाएँगे। ये देखो, ये क्या चित्र है? लकड़ी। यहाँ क्या लिखा है? ल, क, ड़ा और राम, ड़ा में बड़ी ई। तो कहाँ पे है बड़ी ई? ये है। तो हम इसी के नीचे रेखा लगाएँगे। फिर ये क्या है बच्चों? लीची। मीठी मीठी होती ना, मजा आता है खाने में लीची। हाँ, चलो अब हम लिखेंगे, क्या लिखा है यहाँ पे? ला, ला में बड़ी की मात्रा ली और फिर चा, चा में बड़ी की मात्रा ची, तो क्या हुआ? लीची। तो कितनी जगह लगी है बड़ी की मात्रा? दो जगह, एक ला में लगी है और एक चा में लगी है। तो हम यहाँ पे भी रेखा लगाएँगे और फिर यहाँ पे भी हम रेखा लगाएँगे। दूसरा क्या है? मछली। म, छ, ला, ला में बड़ी ई, मछली। तो हम यहाँ पे भी रेखा लगाएँगे। फिर क्या है? लड़की। ल, ड़, का, का में बड़ी ई, लड़की। तो यहाँ का में लगी है ना बड़ी की मात्रा, तो हम यहाँ पे भी रेखा लगाएँगे। ठीक है बच्चों, समझ में आया आपको बड़ी की मात्रा? आप देखो बच्चों, यहाँ पे आपको ढेर सारे चित्र दिखाई दे रहे हैं ना, अलग अलग चित्र है। क्या हेडिंग लिखी है? चित्र देखकर नाम लिखिए। ये काहे का चित्र है? पहचान रहे हो क्या है? पपीता। तो ये इसका नाम क्या है? पपीता। तो हम यहाँ पे लिखेंगे इसका नाम। अभी हमने पढ़ा भी था ना आगे, प, फिर प, फिर पा में बड़ी की मात्रा और त, त में आ की मात्रा, तो ये हो गया पपीता।
दूसरा क्या है बच्चों? हाथी, जिसे हम इंग्लिश में एलिफेंट बोलते हैं ना, तो ये क्या है? हाथी। तो ये इसका नाम है, तो हमें फिर इसका नाम लिखना है। तो हमने लिखा हा, हा में आ की मात्रा, फिर थ और था में बड़ी ई। ये क्या हो गया? हाथी। फिर ये क्या है? मछली। तो हम इसे लिखेंगे म, छ, फिर ल, फिर ला में बड़ी ई। तो ये हो गया मछली। फिर ये क्या है बच्चों? दादी। तो हम लिखेंगे दा, दा में आ की मात्रा दा, फिर दा, दा में बड़ी ई, दादी। ये क्या है? पगड़ी। पगड़ी जानते हो ना, सर पे लगाते हैं, ये वही क्या है? पगड़ी। हम इसे भी लिखेंगे प, ग, फिर ड, बिंदी और आ के बाद उसमें बड़ी की मात्रा। तो ये क्या हुआ बच्चों? पगड़ी। बच्चों, आज हमने आपको पाठ नौ में बड़ी ई की मात्रा वाले शब्दों को पढ़कर बताया, समझाया कि कैसे बड़ी ई की मात्रा शब्दों में लगती है और वो क्या-क्या शब्द बड़ी की मात्रा से बने हैं, वो भी मैंने आज आपको पढ़कर समझाया। फिर उसके बाद मैंने आपको लिख के भी बताया, चित्रों के नाम भी बताए। तो आशा करती हूँ बच्चों कि आज जो भी मैंने आपको बड़ी ई की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ाया है, आशा करती हूँ कि सब बच्चों को बड़ी ई की मात्रा समझ में आ गई होगी कि बड़ी ई की मात्रा कैसे लगाई जाती है। तो बच्चों, आप मैं आपको इसी पाठ से संबंधित कुछ कक्षा कार्य दे रही हूँ, जिसे आप अपनी हिंदी की कॉपी में साफ-साफ सुंदर-सुंदर अक्षरों में लिखेंगे। धन्यवाद।